तो हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब वीडियो Total Learning में। तो दोस्तों, आप सभी का जैसे ही रिजल्ट निकला और हमारे व्हाट्सएप ग्रुप, टेलीग्राम ग्रुप और वीडियोस पर कमेंट आना शुरू हो गया कि सर 160 पर कौन सा कॉलेज मिलेगा, 175 नंबर आया हुआ है, हमको कॉलेज मिलेगा कि नहीं मिलेगा, 200 नंबर आया हुआ है, कॉलेज मिलेगा कि नहीं मिलेगा, sarkari college मिलेगा या नहीं मिलेगा। दोस्तों, आप सभी का बहुत ज़्यादा ऐसा कमेंट मेरे मैसेज व्हाट्सएप ग्रुप पर, टेलीग्राम पर और कमेंट में पड़ा है। तो मैंने सोचा कि इस पर वीडियो बना दी जाए, सभी को जवाब देना पॉसिबल नहीं था, तो मैंने सोचा कि वीडियो बना दी जाए और उसका पूरा एनालिसिस करके आपको समझा दिया जाए, जिससे आपको टेंशन नहीं हो। ठीक है, आप बहुत ज़्यादा टेंशन लिए हुए हैं तो आपको टेंशन ना हो। तो देखिए, मैं कोई कंफर्म नहीं बताऊंगा, आपको जैसे दिखा रहा हूं बस आप लोग वीडियो को देख लो, आपको भी समझ में आ जाएगा कि मेरा एडमिशन होगा कि नहीं होगा। ठीक है, तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर आप बिहार पॉलिटेक्निक, बिहार पैरामेडिकल की तैयारी करते हो तो आप हमारे चैनल से ज्वाइन हो सकते हो, क्योंकि इस पर आपको स्टडी मटेरियल विथ न्यूज़ भी मिलते रहते हैं डेली। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आपको समझाने के लिए हम लोग को सबसे पहले हमको कॉलेज सीट पे आना होगा। ठीक है, कॉलेज सीट पे आना होगा। जैसा कि आपको दिख रहा होगा, राजकीय पॉलिटेक्निक संस्थान, ठीक है, पॉलिटेक्निक वाले के लिए है। देखिए, आपका मेरे पास बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहा था कि सर मेरा 175 नंबर है तो होगा कि नहीं होगा। तो देखिए, एक बात मैं क्लियर कर देता हूं आपको। देखिए, जिनका 200 से ऊपर नंबर है, ठीक है, 200 से ऊपर नंबर है, जो हमारे इस क्लास को अटेंड किए उनका 200 नंबर 100% ही होगा दोस्तों। 200 प्लस स्कोर लाए हैं हमारे स्टूडेंट्स। तो देखिए, 200 नंबर जिनका प्लस है तो उनका इन चार गो, देखिए यहाँ पे पटना 13 और पटना 7 और मुजफ्फरपुर और ये भागलपुर में उनका एडमिशन हो जाएगा। ठीक है, 200 प्लस वाले के लिए, 200 प्लस नंबर जो लाए उनके लिए है। ठीक है, ठीक है, अब बात करते हैं कि कितना के अंदर में सीट, मतलब कि कितना रैंक मिले हमको कि सीट बुक रहे हमारे लिए, कोई दिक्कत ना हो, हम लोग सेफ रहें। तो देखिए यहाँ पे आपको देखिए टोटल सीट कितना है, 11,360। ठीक है, सरकारी में 11,307, यानी कि कितने स्टूडेंट्स यहाँ पे एडमिशन लेंगे तो 11,307 स्टूडेंट्स लेंगे। ठीक है, 11,360 स्टूडेंट्स लेंगे, यानी कि आपका 11,307 रैंक आना चाहिए। तो देखिए, कुछ ऐसे भी स्टूडेंट हो गए जो कि जो कि टेंथ के बाद ट्वेल्थ में एडमिशन ले लेंगे। जैसा कि आपको पता होगा कि इसका सेशन लेट चल रहा था। ठीक है, सेशन लेट हुआ, एग्जाम में टाइमिंग लगा, रिजल्ट आने में टाइमिंग लगा, तो कुछ स्टूडेंट्स अपना साल न बर्बाद करने के लिए ट्वेल्थ करने लगे। ठीक है, ट्वेल्थ करने लगे तो अब तो ट्वेल्थ कर रहे हैं तो एडमिशन इसमें नहीं ले सकते हैं। बहुत सारे ऐसे बच्चे होंगे तो इसके अनुसार हम लोग पता कर सकते हैं कि आपका अगर बीस हज़ार के अंदर रैंक है, ठीक है, बीस हज़ार के अंदर में आपका रैंक है तो आप लोग को सेफ है, ठीक है, आप लोग सेफ हैं। मैं अनुमान से आपको बता दे रहा हूँ, ठीक है, आप लोग सेफ है। बीस हज़ार के अंदर में अगर आपका रैंक आता है तो आप लोग सेफ है, क्योंकि आपको पता होगा कि ग्यारह हज़ार तीन सौ सात सीट है, जिसमें से पाँच सौ अंठावन अतिरिक्त सीट है, और ये तो इसी में मिक्स है जो कि सैनिक कोटा के लिए, ठीक है। तो आपको पता लगे होगा तो जो ग्यारह हज़ार तीन सौ सात है, इसमें तो बहुत सारे स्टूडेंट्स भरे होंगे, तो बहुत सारे स्टूडेंट्स भरे जिसमें से तो कोई इसी का वेट कर रहे होंगे, ठीक है, कोई इसी का वेट कर रहे होंगे, और नहीं तो कोई बहुत ज़्यादा टाइम ले लिया जिसके कारण कोई ट्वेल्थ में एडमिशन ले लिए होंगे, ठीक है। पॉलिटेक्निक इंजीनियर वाले की बात कर रहा हूँ, जो ट्वेल्थ में एडमिशन ले करके अपना पढ़ाई कर रहे होंगे, क्योंकि इतना लेट में अगर रुकते, अगर नहीं होता, उनका कम नंबर आता तो सेशन उनका लेट हो जाता, एक साल उनका क्या होता, बर्बाद हो जाता। तो उसको नहीं बर्बाद करने के लिए वो लोग ट्वेल्थ में एडमिशन ले लिए। और आपका रैंक जैसे कि आपके नीचे का मान लो ट्वेल्थ के एडमिशन ले लिया तो आपका तो नीचे आ जाइएगा, उस वो तो ले लिया लेकिन आप उससे नीचे आ जाइए, उससे ऊपर आ जाइएगा रैंक में, ठीक है, तो आपका एडमिशन हो जाएगा। अगर उसका नहीं होता है तो इसी तरीके से आपको चलता रहेगा। तो लगभग अनुमान से कहें तो बीस हज़ार रैंक के अंदर में आप लोग हैं तो आप लोग सेफ हैं दोस्तों, ठीक है। अब आप लोग अपना चेक कर लो, नंबर से भी चेक कर लो, बीस हज़ार के अंदर में अगर आप हो तो बहुत अच्छी बात है, नहीं हो तो आप लोग थोड़ा सा डर में हो, ठीक है, कोई कंफर्म नहीं है कि आपका नहीं होगा, अगर भाग साथ दिया तो आपका भी हो जाएगा। तो चलिए आपको मैं बस इतना ही समझाना चाहता था। पैरामेडिकल की भी आएगी तो आपको वीडियो पे कमेंट करते रहे तो पैरामेडिकल का भी मैं आपको दूंगा, नेक्स्ट वीडियो में पैरामेडिकल का जरूर लाऊंगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।